नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अजीत कुमार पटना बिहार में प्रैक्टिस करता हूं। आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ यानी शुगर मधुमेह पे। यदि आप शुगर से परेशान हैं यानी डायबिटीज़ से परेशान हैं तो इसको घर पे आप आसानी से कैसे ठीक कर सकते हैं, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिए। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। यदि फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो भी कर लीजिएगा। सबसे पहले हम जानकारी आपको दें कि डायबिटीज़ होता क्या है यानी मधुमेह क्या है। देखिए, डायबिटीज़ एक ऐसी अवस्था है जिसमें क्या होता है कि ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिसको हम लोग डायबिटीज़ कहते हैं यानी मधुमेह शुगर कहते हैं। यानी जब जो आपका ब्लड है उसमें ग्लूकोज की मात्रा जब अधिक हो जाएगा तो डायबिटीज़ आपको होना तय है, यानी आपको डायबिटीज़ हो गया, आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं। अब हम इसकी बात करते हैं कि इसके कारण क्या हैं और इसके लक्षण क्या हैं। पहले कारण की बात कर ले तो सबसे पहला कारण जो कॉन्स्टिपेशन होता है, कब्ज। यानी यदि आपको डायबिटीज हुआ है तो कहीं ना कहीं लंबे समय से आप कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट हैं, यानी कब्ज के शिकार आप हो चुके हैं। कब्ज एक ऐसी बीमारी है जो कि सभी बीमारियों की माँ होती है, इसलिए सबसे पहला कारण आपका कब्ज हो गया। दूसरा, अब हम आपको बता रहे हैं कि जब भी आपको डायबिटीज होगा तो अब पहले क्या बताया हमने कि आपका जो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाएगा। तो यानी ग्लूकोज की मात्रा अधिक क्यों हो रहा है, बगल में आपको दिख रहा होगा एक फिगर देख सकते हैं आप, उस फिगर में पेनक्रियाज है, एक गॉल ब्लैडर यानी लीवर और पेट के बीच में देखिए एक छोटा सा दिख रहा होगा, दोनों के बीच में गॉल ब्लैडर जो है वो हरा रंग का है, लेकिन जो पेनक्रियाज है वो वाइट रंग का है, आप उसको देख सकते हैं इस फिगर में। तो कहने का मतलब है कि ये पेनक्रियाज जो है पेनक्रिएटिक बीटा सेल से मिलकर ये बनी होती है, और पेनक्रिएटिक बीटा सेल ही क्या करती है कि इंसुलिन बनाने का काम करती है। यानी इंसुलिन एक हार्मोन है, यानी ये इसकी मात्रा कम होने के कारण आपको ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाती है, यानी आपका पेनक्रियाज सही से काम नहीं कर रहा है, तब जाकर आपको सबसे दूसरा कारण ये हो सकता है। तीसरा कारण ये है कि आप क्या होता है कि खाना तो अधिक लेते हैं लेकिन आप शारीरिक श्रम कम करते हैं, यानी कि आवश्यकता से ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, जिसके कारण आपके ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा अधिक हो जाती है। आगे चर्चा करेंगे कुछ और इसकी लक्षण की चर्चा कर ले हम। तो देखिए, जब भी आपको डायबिटीज होगा तो सबसे ज़्यादा यूरिन पास करने की आपको इच्छा करेगी, सबसे ज़्यादा आप यूरिन करने के लिए जाएंगे। रात में काफ़ी पेशेंट में देखा गया कि रात में बार बार उनको यूरिनेशन के लिए जाना पड़ता है।
दूसरा पेशेंट में ये देखा गया कि उनको थकान, कमजोरी महसूस होने लगता है, काम करने का इच्छा नहीं करता है, यानी कि पूरा शरीर से वो थकने लगते हैं। ये भी लक्षण देखा गया है पेशेंट में। डायबिटीज़ के बहुत सारे लक्षण हैं, बहुत सारे कारण हैं, लेकिन जो मेन मेन कारण है मैंने आपको बताने का प्रयास किया।
और इसमें
अब हम चर्चा करेंगे घरेलू नुस्खा, घरेलू उपचार और आयुर्वेदिक दवा की चर्चा करेंगे कि इसमें क्या क्या करना चाहिए जिससे आपका घर पे ही ये चीज़ नॉर्मल हो सके। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सुबह का खाली पेट में 1.25 लीटर गर्म गुनगुना पानी यानी 1 लीटर पाव भर यानी 1250 ml पानी को गर्म गुनगुना कीजिए। सुबह शौचालय जाने से पहले आप इस पानी को घूट घूट करके आपको लेना है प्रतिदिन। यदि डायबिटीज़ के आप पेशेंट हैं तो, आपको डायबिटीज़ के पेशेंट नहीं हैं या हैं, आपको प्रतिदिन लेना इसे शुरू कर दीजिए। इससे आपका पेट का सफाई पूरी तरीके से हो जाएगा और आप पेट के सफाई के साथ साथ बहुत सारे समस्या आपका समाप्त हो जाएगा इससे। पहला काम इसको कीजिए। अब जो हम आपको उपचार बताने जा रहे हैं, घरेलू उपचार, इस उपचार को हमने शॉर्ट वीडियो में बताया था फेसबुक पे, कम से कम 7 लाख लोगों ने देखा, बहुत सारे कमेंट्स आए इस पर। उसके आधार पर मैं इस वीडियो को बनाने का प्रयास किया। उसमें हमने बताया था ब्लैक सीड्स, ब्लैक सीड यानी कलौंजी का तेल। कलौंजी का तेल जो है आप उसको क्या कीजिए कि जब हम सुबह आप चाय बनाते हैं, यदि चाय पीते होंगे तो जब चाय पीते हैं तो उसमें चाय पत्ती डालना है। चाय जिस तरीके से लाल चाय बनाते हैं उसी तरीके से बनाना है, लेकिन उसमें दूध नहीं डालना है। उसमें 2.5 ml के करीब में आप क्या कीजिए, कलौंजी का तेल डाल दीजिए और डाल करके आप जिस तरीके से चाय पीते हैं उसको पीजिए। इसको पहले 15 दिन कीजिए, 15 दिन के बाद लगातार 15 दिन कीजिए, अब 15 दिन के बाद इसको छोड़ दीजिए, यानी 15 दिन के बाद 1 दिन 2 दिन गैप देकर इसको करने का प्रयास कीजिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो ब्लड शुगर लेवल आपका नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन ध्यान रहे कि इसमें दूध नहीं मिलाना है। और यदि आप ये जानना चाहते हैं कि इस पर कौन कौन से अंग्रेजी दवा डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। हम कुछ अंग्रेजी दवाइयों की भी जानकारी दिए हुए हैं ताकि ये जानकारी आपको सिर्फ जानकारी के लिए दिया गया है। लेकिन प्रयास कीजिए कि यदि आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं तो खान पान और दिनचर्या में बदलाव करके ही इसको ठीक किया जा सकता है। बड़े बड़े वादे नहीं करेंगे कि आप 3 महीने 6 महीने में आप ठीक हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है।
यदि डायबिटीज़ टाइप 2 के पेशेंट हैं तो आपको उसमें रिकवर किया जा सकता है, यानी पेनक्रियाज एक्टिवेट किया जा सकता है। ये सच है। ये भी सच है कि आपको डायबिटीज़ से छुटकारा भी पाया जा सकता है, लेकिन ये सच नहीं है कि हमेशा के लिए छुटकारा पाया जा सकता है। यदि आपका ब्लड शुगर लेवल हाई है तो उसको घरेलू उपचार, घरेलू नुस्खे से आप उसको मेंटेन कर सकते हैं, दवाइयों से मेंटेन कर सकते हैं। लेकिन हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए आपको खान पान और दिनचर्या में बदलाव करना होगा, तभी जाकर आप हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। शारीरिक व्यायाम करना होगा, तभी जाकर छुटकारा पा सकते हैं। यदि आप ऐसा सोचते हैं कि हम किसी तरीके का चूर्ण ले लेंगे, किसी तरह का, जैसे बहुत सारे मैंने फेसबुक पे विज्ञापन देखा कि 3 महीने में गारंटी के साथ ठीक कर रहे थे, तो ऐसा कभी होता नहीं है। वो तो 15-20 दिन में लोग दिखाते हैं, दवा देने के बाद जब नॉर्मल हो जाता है तो वीडियो में दिखा देते हैं कि हाँ भाई ये पेशेंट ठीक हो गया है, लेकिन 6 महीने 7 महीने बाद पेशेंट का हालात वही होता है। यदि वो दवा भी करते हैं कि हाँ भाई हम ब्लड शुगर लेवल मेंटेन कर देते हैं, हमेशा के लिए ठीक कर देते हैं, तो ज़रूर चर्चा करते होंगे कि इसमें हम खान पान पेशेंट को देते हैं, लिख कर देते हैं कि आपको ये चीज़ खाना है। यदि वो पेशेंट कल के डेट में खाना छोड़ देगा, फिर ब्लड शुगर लेवल उतना ही हो जाएगा जितना उसका पहले था। दोस्तों एक जानकारी और दे दे, यदि आप घर बैठे किसी भी बीमारी का खुद से इलाज करना चाहते हैं तो जो स्क्रीन पे नंबर चल रहा है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों मैं विशेष करके किडनी स्टोन और गॉल ब्लैडर स्टोन पे प्रैक्टिस करता हूँ। पेशेंट को काफ़ी देखा, काफ़ी अनुभव प्राप्त हुआ। यदि आपके दोस्तों या रिश्तेदारों में किसी को गॉल ब्लैडर में स्टोन हो तो एक बार ज़रूर संपर्क करें। लेकिन एक बात और जान लीजिए यहाँ पे, यदि आपको ब्लड शुगर लेवल हाई है तो इसका सबसे अच्छा इलाज आप ही कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे कि जब तक आप खान पान मेंटेन नहीं करेंगे, खान पान में बदलाव नहीं करेंगे, तब तक इससे छुटकारा पाना बहुत मुश्किल है। और यदि इस तरीके से मेंटेन कर लेते हैं, खान पान दिनचर्या में बदलाव कर लेते हैं, तो आने वाले समय में 3 महीने में क्या 15 दिन में ही आपको सारी दवाइयाँ छूट जाएगी। इसलिए ज़्यादा आप अफवाहों में न पड़े कि बहुत 3 महीने दवा खा लेंगे तो ठीक हो जाएंगे, 6 महीना खा लेंगे तो ठीक हो जाएंगे। ठीक तो आप हैं ही, आपको तो कोई समस्या है ही नहीं। समस्या तो ये है कि आपका खान पान थोड़ा सा गड़बड़ है और थोड़ा सा दिनचर्या गड़बड़ है। आप रात को खाना बंद कर दीजिए, 7 बजे से पहले खाइए, ऐसे भी ब्लड शुगर लेवल आपका नॉर्मल आएगा। और ब्लड शुगर लेवल यदि आपका 250 से नीचे आता है, कभी भी रेंडमली, कभी भी सुबह दोपहर शाम कभी भी हो, तो आपको घबराना नहीं है। 250 से ऊपर हो तब दवा की आवश्यकता है, घरेलू उपचार की आवश्यकता है और नुस्खे की आवश्यकता पड़ेगा। 250 तक आता है तो ठीक है। यदि आप इतना नहीं करना चाहते, 250 आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा होता है, तो इसके लिए जितना आपका वजन है उसमें 100 ऐड कर दीजिए, 100 ऐड कर दीजिए। जैसे मान लीजिए कि आप 60 kg के हैं तो उसमें 100 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 160, यानी 160 mg पर DL आ रहा है, तो इसको मानिए सही है।
आप थोड़ा चार्ट मिलाने का प्रयास करेंगे तो ये कभी संभव नहीं है कि चार्ट के द्वारा आप आ सकते हैं। आने वाले समय में हम लोग सब लोग डायबिटीज़ के पेशेंट हो जाएंगे, जिस तरीके से चार्ट नीचे की ओर आ रहा है। इसलिए आप खान पान और दिनचर्या में बदलाव करके और घरेलू उपचार यदि है, डायबिटीज़ के पेशेंट है तो कुछ घरेलू उपचार कर ले और ठीक हो जाए। दोस्तों एक चीज़ और जानकारी दे देना चाहते हैं, यदि ये हमने कलौंजी का तेल के साथ चाय लेने की बात कही है, इस पे हमने काफ़ी पेशेंट को करवाया, जो मेरा अनुभव प्राप्त हुआ है हम दूसरे चैनल पे शेयर करते हैं कि कितने पेशेंट इसको करेंगे तो ठीक हो जाएंगे, कितने पेशेंट करेंगे तो नहीं ठीक होंगे, ये पूरी विस्तार से हमने चर्चा किया है। यदि उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक है, वहाँ से देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को देखेंगे तो बहुत ज़्यादा लाभ होगा, ताकि नुस्खा यदि आप करते हैं तो कितना परसेंट आपको बेनिफिट होगा पूरे विस्तार से जानकारी चल जाएगा, पता चल जाएगा आपको। इसलिए उस वीडियो को देखिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर कीजिए, ताकि खुद का जो डायबिटीज पेशेंट यदि हैं तो वो अपना इलाज खुद से कर सकते हैं घर पे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।